क्या कभी आप लोगों ने ये सोचा कि Ben के मरने के बाद आखिर क्या होगा, ऑमनीट्रिक्स का क्या होगा, आखिर ऑमनीट्रिक्स किसके पास जाएगी, क्या विलगेक्स आके अटैक करेगा Ben के मरने के बाद, क्या कुछ होगा, ये मैं आपको बताने वाला हूँ कि जब Ben मर जाएगा तो उसके बाद क्या होगा। ये जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, काफ़ी ज़्यादा बार पूछा गया था मुझसे, तो इसका जो आंसर है वो भी मैं आपको दूंगा, तो वीडियो को आप लोग एंड तक देखते रहना। अब देखो, जब Ben मर जाएगा पूरी तरीके से, जो कि होने के चांसेस बहुत कम लगते हैं क्योंकि Ben 10 को कभी भी मराने की ज़रूरत नहीं है, पर हम लोग ये बात जानते हैं कि जो आया है वो तो एक दिन जाएगा ही जाएगा। तो Ben जो है वो मरेगा एक बार, मरने के बाद क्या होगा, एजमत जो है वो ऑमनीट्रिक्स ले लेगा Ben से। हम सभी को ये बात पता है कि ऑमनीट्रिक्स को Ben यूज़ करता है और Ben के मरने के बाद एजमत जो है वो ऑमनीट्रिक्स किसको देगा, तो देखो एजमत जो है वो अपने पास रख लेगा ऑमनीट्रिक्स को। उसके बाद हमें क्या कुछ देखने को मिल सकता है, आप सभी को पता ही होगा कि Ben के फ्यूचर में एक सन होने वाला है जिसका नाम कैंटेन होगा, क्योंकि जब Ben बड़ा होगा तो उसका एक बेटा होगा और क्या पता Ben जो है वो ट्रेन करेगा अपने बेटे को कि ऑमनीट्रिक्स को ऐसे यूज़ करना होगा, ऑमनीट्रिक्स ये ये कर सकती है। तो क्या पता हमें कुछ ऐसा देखने को मिले कि जब एजमत ले लेगा ऑमनीट्रिक्स Ben के मरने के बाद, तो एजमत वो ऑमनीट्रिक्स Ben के सन को दे देगा। और गाइस ऐसा भी हो सकता है कि Ben जब मरेगा तो क्या पता वहां पर विलगेक्स आ जाए और विलगेक्स जो है वो ट्राई करने की कोशिश करे, कैप्चर करने की कोशिश करे ऑमनीट्रिक्स को, क्योंकि Ben से तो वो लड़ने से रहा, Ben हर बार हरा देता है विलगेक्स को। तो जब विलगेक्स के कान में ये बात जाएगी कि Ben जो है वो मर चुका है, तो विलगेक्स सीधा अटैक करने की कोशिश करेगा और वो फिर से ट्राई करेगा कि ऑमनीट्रिक्स को वो फिर से एक बार हासिल कर दे। उसके बाद गाइस हमें क्या देखने को मिल सकता है, एजमत जो है वो ऑमनीट्रिक्स ले सकते हैं Ben से, क्योंकि मरने के बाद तो एजमत जो है वो ले ही लेगा। हम सभी को पता है कि Ben से ज़्यादा समझदार अगर कोई है तो वह ग्वेन टेनिसन है। ग्वेन टेनिसन के ही मदद से एक बार तो Ben को ऑमनीट्रिक्स मिला था, नहीं तो Ben जो है वो ऑमनीट्रिक्स की कुर्बानी देने के लिए चला गया था, पर ग्वेन ने अपनी समझदारी को दिखाया और ग्वेन ने ऑमनीट्रिक्स को बचाया था। तो यहाँ पर जो ग्वेन है वो काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट है, तो क्या पता Ben जो काम करता था वही काम अब ग्वेन करने लगे और एजमत जो है वो ऑमनीट्रिक्स को दे दे ग्वेन के हाथों, और ग्वेन वो काम करेगी जो कि Ben अब तक करता आ रहा है, यानी कि अर्थ को वो प्रोटेक्ट करेंगी। उसके बाद हमें क्या देखने को मिल सकता है, एजमत जो है वह किसी न्यू पर्सन को दे सकते हैं ऑमनीट्रिक्स। ऑमनीट्रिक्स को समझना एक बहुत बड़ी बात होती है, ऑमनीट्रिक्स का किस तरह से यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये बात हम लोग एजमत के मुंह से सुन चुके हैं कि Ben इस तरह से यूज़ करता था ऑमनीट्रिक्स को कि एजमत ने ही नहीं सोचा था वैसा कि यूज़ करेगा Ben.
तुमने ऑमनीट्रिक्स को ऐसे इस्तेमाल किया जो कि जो कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था।
तो हम सभी को ये बात पता है कि जो एजमत है उसका जो भरोसा है वो जीत लिया था Ben ने, तो कोई और पर्सन होगा जो कि एजमत का भरोसा जीत लेगा।
और एजमत जो है वो ऑमनीट्रिक्स को दे देगा किसी न्यू पर्सन के हाथ में, ताकि बेन जो अब तक करता आ रहा है वो एक न्यू पर्सन करे, ऐसा हो भी सकता है। तो गाइस अगर बेन मरेगा तो उसके बाद ये पांच चीज़ें हो सकती हैं जो कि मैंने आपको अभी बताया। और एक बोनस जो है यहाँ पर एल्पीडो के लिए हो जाएगा, क्योंकि बेन के मरने के बाद ऑमनीट्रिक्स में जो बेन का डीएनए फंसा था वो हट जाएगा पूरी तरीके से और एल्पीडो जो है वो अपने नॉर्मल फॉर्म में आ जाएगा। तो अगर बेन मरेगा तो ये सब चीज़ें होंगी। तो अगर गाइज आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर आप लोग नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।